मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि गाना कब शुरू किया जैसा कि मम्यों पापा कहते हैं मैं चार साल की थी और मंदिर में पहली बार गाया था वो थोड़ी धुंदली याद है मेरे लिए जवाब तो वो बिल्कुल सही है लेकिन सचा ही वो नहीं है सच बात तो ये है कि और कोई तरीका ही मुझे नहीं मालूँ जीने का संगीत और गाना मेरे जिस्म का एक हिस्सा है जैसे कि हाथ पाव दिखते हैं ये दिखता नहीं लेकिन मैं पूरा महसूस करती हूँ अगर ये नहोता तो शायद मैं ही नहीं होती मैं अपने ममी पापा का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ बहुत आभारी हूँ उनकी के मेरी इस आवाज को नहोंने पहचाना खास करके मेरे पापा जिन्होंने अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया और सब छोड़ चाड़ कर बस इसी में जुट गए और वो सब किया जो वो कर सकते थे ताकि मैं उन सब क्रियेटिव लोगों से मिल पाऊं मेरी आवाज उन तक पहुँच सके और उन सब क्रियेटिव लोगों की वज़ा से वो सब मिजिक डिरेक्टर्स की वज़ा से उनकी पहल की वज़ा से मैं कुछ गापाई और मेरी एक पहचान बन पाई पहचान से जादा मैं कहूंगी कि मुझे जीने का मकसद मिल गया आज इतना बड़ा Prestigious Award का हगदार मुझे माना जा रहा है इसका धन्यवाद करने के लिए मेरे पास लवज नहीं है और मुझे नहीं लगता कि मैं जिन्दगी भर वो सही लवज ढून भी पाऊंगी मैं बेहत खुशों के कमली के लिए मुझे इसका हगदार माना जा रहा है यश्राज फिल्म्स, प्रीतम, अमिताब भटाचारिया इन सब का बहुत योगदान है इस गाने में और आप सब लोगों का प्यार और आपका योगदान जो मेरी लाइफ में रहा है उसका तहे दिल से शुक्रिया दा करती हूँ आप हैं तो मैं हूँ